बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं एक नवंबर का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। एक नवंबर 2021 दिन सोमवार, कार्तिक मास, कृष्ण पक्ष, एकादशी तिथि रहेगी दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट तक, फिर द्वादशी तिथि लग जाएगी। इसके साथ ही जो पूर्व फागुनी नक्षत्र है वो बारह बजकर तिरपन मिनट से तक रहेगा, फिर उत्तर फागुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में छह बजकर चालीस मिनट तक रहेंगे। सूर्यदेव तुला राशि में विराजमान है। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक और राहु काल का समय है सुबह सात बजकर छप्पन मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक। दिशा शूल है आपके लिए पूर्व दिशा। चलिए शुरू करते हैं राशिफल का सिलसिला। इसके पहले आपको ये बता दें कि आज रमा एकादशी है। रमा एकादशी बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन आप भगवान विष्णु और माता पार्वती का पूजन करके अपने जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए भगवान विष्णु और माता पार्वती जी से प्रार्थना कर सकते हैं। तो रमा एकादशी के इस पर्व को आप अच्छे से मनाइए। ये दिन श्री हरि की पूजा के लिए विशेष महत्वपूर्ण माना जाता है। तो भगवान विष्णु की पूजा कर लीजिएगा और माता पार्वती की माता लक्ष्मी की पूजा अवश्य करिएगा, क्योंकि माँ लक्ष्मी की, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा से आपके जीवन में सुख बढ़ेगा। जगत के पालनहार भगवान विष्णु कृपा करेंगे तो धन की प्राप्ति होगी, सुख बढ़ेगा, मन की इच्छाएं पूर्ण होंगी। तो रमा एकादशी का लाभ सभी लोग अवश्य उठा लें। चलिए शुरू करते हैं राशिफल का सिलसिला। सबसे पहले बात मेष राशि की। सरकार से संबंधित काम में मेष राशि वालों को सफलता मिलेगी। प्रॉपर्टी में निवेश के लिए योग बने हुए हैं। जो लोग जॉब बदलना चाहते हैं अभी जॉब बदलने से बचें तो अच्छा रहेगा। शुभ रंग है आपके लिए लाल। उपाय, शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, शिवलिंग का जल से अभिषेक करें तो बहुत शुभ रहेगा। वृष राशि, करियर में तरक्की के अवसर मिलेंगे, मित्रों से आपको मदद मिलेगी, परिवार में सुख बढ़ेगा। शुभ रंग है आपके लिए सफेद और उपाय हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। बात करते हैं मिथुन राशि की। व्यापार में सफलता मिलेगी, कुछ नया काम शुरू करने के लिए समय अनुकूल है, परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा।
शुभ रंग है मिथुन राशि वालों के लिए हरा और उपाय भगवान शिव की आरती करें। कर्क राशि, धन लाभ के नए अवसर मिलेंगे, मन में तनाव रहेगा, व्यर्थ की चिंता से बचें, करीबी लोगों से मतभेद हो सकता है, क्रोध ना दिखाएं तो अच्छा रहेगा। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम और उपाय किसी गरीब को दूध का दान करें। बारी आ गई अब सिंह राशि की। नई नौकरी के ऑफर आपको मिलेंगे, मौके का लाभ उठाइएगा। अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे, नई जिम्मेदारियों की प्राप्ति होगी। शुभ रंग है आपके लिए लाल और उपाय किसी गरीब को लाल फल दान करें। कन्या राशि, आपके काम पूरे होने वाले हैं। ऑफिस में सहकर्मियों से सहयोग मिलेगा, मन खुश रहेगा। अपने व्यवहार में बात करने के तरीके में संयम रखें। शुभ रंग है आपके लिए हल्का हरा। उपाय ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। तुला राशि, नौकरी में उन्नति होगी, मान यश बढ़ेगा। आप नया घर बुक करा सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीदने के लिए समय अनुकूल है। शुभ रंग है आपके लिए सफेद। उपाय किसी गरीब को भोजन कराएं। वृश्चिक राशि, जीवन साथी के व्यवहार से परेशान होंगे, धैर्य और सहन शक्ति से काम लें, उनकी स्थिति और उनकी बात समझने की कोशिश करें। शुभ रंग है आपके लिए मरून। उपाय किसी गरीब को एक किलो आटे का दान करें। धनु राशि, समाज में विशेषकर ऑफिस में आप अपनी मान प्रतिष्ठा को लेकर के सतर्क रहें, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, रोगों को हल्के में ना लें और किसी को पैसा उधार ना दें, आसानी से वापस नहीं मिलेगा। शुभ रंग है आपके लिए पीला। उपाय किसी गरीब को एक किलो दूध का दान करें। मकर राशि, नया निवेश कर सकते हैं, सितारों का साथ मिल रहा है। अगर अभी तक मैरिज नहीं हुई है तो कोई बात नहीं, लेकिन जिनकी शादी हो गई है उन्हें जीवन साथी के साथ कुछ अनबन हो सकती है, इसलिए थोड़ा धैर्य से बातचीत करना होगा। संतान के व्यवहार से मन खट्टा होगा। ज़्यादा कमाने के लोभ में आकर धन ऐसी जगह ना लगाएं कि पैसा आपका फंस जाए। शुभ रंग है मकर राशि वालों के लिए सफ़ेद और उपाय भगवान शिव को जल अर्पित करें। बात करते हैं कुंभ राशि की। धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, सोचे हुए काम पूरे होंगे, लेकिन जल्दबाजी काम में ना दिखाएं। लाइफ पार्टनर से मतभेद हो सकता है, शांत रहने का प्रयास करें। शुभ रंग क्रीम। उपाय किसी मंदिर में बिजली का बल्ब दान करें। मीन राशि, धैर्य से काम करें, जल्दबाजी में फैसला करने से बचें।
अपनी बात को लेकर अड़े रहना आपके लिए ठीक नहीं है। शुभ रंग है आपके लिए सुनहरा यानी गोल्डन कलर और उपाय गौ माता को रोटी खिलाएं। तो राशि चक्र में आज बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।